स्वागत है आपका bhdc 133 के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। इससे पहले के वीडियो में हमने भारतेंदु हरिश्चंद्र के कुछ चयनित कविताओं के अंश की संदर्भ सहित व्याख्या हमने पढ़ा, समझा। आज के इस वीडियो में हम अयोध्या सिंह उपाध्याय के कुछ चयनित कविताओं के अंश की समीक्षा करेंगे, उसकी व्याख्या को पढ़ेंगे, ताकि एग्जाम में अगर उनके कविता का अगर अंश हमें दिया जाता है, उसकी व्याख्या करने के लिए कहा जाता है तो हम आसानी से कर पाए, क्योंकि यह आप एग्जाम में कम से कम 36 नंबर का पूछा जाएगा, विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। और यह सबसे आसान तरीका है एग्जाम में पासिंग मार्क्स लाने का, और बेहतर नंबर लाने के लिए आप और भी जवाब दे सकते हैं, लेकिन कम से कम अगर 36 नंबर की बात करें तो मात्र कविता को पढ़कर उसके अर्थ को समझा करके आप पा सकते हैं। तो बहुत ही आसान है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ऐसी वीडियो आपको लगातार मिलती रहेंगी। तो चलिए आते हैं आज के टॉपिक पे और पढ़ते हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय के कुछ महत्वपूर्ण कविताओं के अंश की संदर्भ सहित व्याख्या को। यहाँ जैसा कि प्रस्तुत है एक कविता, समय वीडियो लंबी ना बने इसलिए मैं कविता को पूर्ण रूप से नहीं पढ़ूंगा, उसके कुछ अंश को पढ़ देता हूँ। जैसे आप देखिए यहाँ लिखा है, अतः करूँगा यह कार्य मैं स्वयं, स्वहस्त में दुर्लभ प्राण को ली, स्वजाति और जन्मधरा निमति मैं न भीत दूंगा विकराल व्याल से, सदा करूंगा अपमृत्यु सामना, स्वभीत दूंगा न सुरेंद्र वज्र से, कभी करूंगा अवहेलना न मैं प्रार्थना धर्मांग परोपकार की, प्रवाह होते तक शेष सांस के, सशक्त होते तक एक लोम के, किया करूंगा हित सर्वभूत का। यह जो हमने अभी कविता के अंश पढ़े हैं, यह प्रसंग और इसकी संदर्भ की बात करें तो यह प्रिय प्रवास, जो कि हरिऔध यानी उपाध्याय सिंह उपाध्याय, जिन्हें हम हरिऔध के नाम से भी जानते हैं, की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। जो हमने ये कविता पढ़ी है वह प्रिय प्रवास से ली गई है और यह हरिऔध जी की सबसे प्रसिद्ध रचना है। इसके माध्यम से हरिऔध जी ने समसामयिक समस्याओं को स्थान दिया है। जो समय तत्कालीन समाज की जो घटना हो रही थी, जो समस्या दिख रही थी, उनको इन्होंने इस कविता के माध्यम से प्रस्तुत किया है। इस रचना के विभिन्न सर्गों से कुछ उन अंशों का वाचन करेंगे जिनमें कवि ने श्री कृष्ण के लोकोपकारक तथा समाज सेवी रूप को उन्होंने प्रस्तुत किया है। ऐसी कुछ कविताओं को भी हम देखेंगे। और हम इस कविता की अगर व्याख्या की बात करें तो इसमें इसकी व्याख्या इस प्रकार है कि उद्धव को सुनाते हुए वह वृद्ध ग्वाल कहने लगे कि इसलिए अपने प्राण को हथेली पर रखकर मैं स्वयं ही यह कार्य करूंगा। अपनी जाति तथा जन्मभूमि के लिए मैं इस भयंकर सर्प से भी नहीं डरूंगा और निश्चित ही उस सर्प के आतंक से ब्रजवासियों को मुक्त करूंगा।
कवि वर्णन कर रहा है कि मैं सदैव बुरी से बुरी मृत्यु का सामना करूंगा, इंद्र के वज्र से भी भयभीत नहीं होऊंगा, धर्म के प्रधान तत्व परोपकार का मैं कभी भी तिरस्कार नहीं करूंगा, इसलिए कि मैं इन्हीं कार्यों को सफल बनाने आया हूं। यहाँ हमने जो कविता पढ़ी है उसकी व्याख्या ये है, और ये व्याख्या आपको मैं इसलिए पढ़ के सुना रहा हूँ कि अगर आपको व्याख्या आप सुने रहेंगे और इस प्रकार से अगर आपको कविता का अंश सामने दिखेगा तो आसानी से इसके अर्थ आपको समझ में आ जाएंगे और उसकी व्याख्या करने में आपको आसानी होगी। मात्र आपको याद रखना है कि वह कविता किस प्रसंग से है, किस प्रसंग से संबंधित है। जैसे हमने जो अभी कविता पढ़ी है यह प्रिय प्रवास हरिऔध जी की सबसे प्रसिद्ध रचना है, वहाँ से ली गई है। वहीं अगर हम दूसरे कविता की बात करें तो देख सकते हैं, संसार में सकल काल निरत्न ऐसे है हो गए अवनी है जिनकी कृतज्ञा, सारे अपूर्ण गुण हैं उनके बताते, सच्चे निरत्न हरि भी इस काल के हैं, बातें बड़ी सरस के कहते बिहारी, छोटे बड़े सकल का हित चाहते थे। इसी प्रकार देख सकते हैं आगे, थे राजपुत्र उनमें मद था न तो थी, वे दीन के सदन थे अधिकांश जाते, बातें मनोरम सुना दुख जानते थे, और थे विमाचन उसे करते कृपा से। इस प्रकार इस कविता की हम बात करें तो ये हरिऔध जी की प्रसिद्ध काव्यकृति प्रियवास के 12वें सर्ग से ली गई है। ऊपर जो हमने पढ़ा था वो 11वें सर्ग से था और यह जो हमने पढ़ा है यह 12वें सर्ग से लिया गया है प्रिय प्रवास के, और ये हरिऔध जी की प्रसिद्ध काव्य रचना है। अगर हम इसकी व्याख्या की बात करें तो इस कविता में कवि कह रहा है, वर्णन कर रहा है कि संसार में सदैव ऐसे श्रेष्ठ महापुरुष जन्म लेते रहे हैं जिनके परम पवित्र और महान कार्यों से पृथ्वी कृतज्ञ होती आई है। कृष्ण के संपूर्ण अनुपम गुण ही बता सकते हैं कि वे इस युग के महान व्यक्ति हैं और उनके कर्म की बात के सूचक हैं कि भविष्य में वे अत्यंत महान व्यक्ति बनेंगे और संपूर्ण विश्व सदैव स्मरण किया करता है। पुनः कवि कहना चाहता है कि कृष्ण ने जो महान कार्य करके दिखाए हैं उन्हें कोई भी व्यक्ति कभी नहीं कर सकता। कहाँ तो इतने कठिन कार्य और कहाँ उनकी 12 वर्ष की छोटी अवस्था। हे उद्धव, जब इस छोटी अवस्था में उन्होंने ऐसे कार्य दिखाए तो फिर क्यों न वे इस युग के महापुरुष होंगे। कहने का आशय है कि ऐसे व्यक्ति ही महापुरुष होते हैं। आप जब भी कविता पढ़ेंगे बहुत ही सरल शब्दों में आपको ये सब देखने को मिल जाएगी, इसलिए मैं आपको कविता के अंश और उसकी व्याख्या पढ़ के सुना रहा हूँ ताकि अगर आपको कविता मिलती है तो उसकी संदर्भ आपको पता हो और उस कविता का आप देखते ही अर्थ समझ जाए और अर्थ समझने के बाद उसकी व्याख्या आप अपने शब्दों में ही करके अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। और यह सबसे सरल माध्यम है एग्जाम में नंबर लाने का।
वहीं एक और कविता लेते हैं। तपती चित्त बना है श्याम का चारु ऐसा, वह निज श्रीहृदयों से थे स्वयं हार खाते, वह कतिपय जीते खेल को थे जिताते, सफलित करने को बालकों में उमंगे। चरित्र ऐसा उनका विचित्र है, प्रविष्ट होती जिनमें न बुद्धि है, सदा बनाती मन को विमुग्ध है, अलौकिक लोकमयी गुण वाली। यह जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय की यानी हरिऔध के ही काव्य, प्रसिद्ध काव्य प्रिय प्रवास के 13वें सर्ग से ली गई है। इसमें कृष्ण भगवान के जो विराट स्वरूप है, उनका जो रूप है, उनका जो हृदय है, इसके बारे में कवि अपने विचार प्रस्तुत कर रहा है। अगर व्याख्या की बात करें तो बड़े से बड़े कुशल खिलाड़ी भी कृष्ण को जीत नहीं सकता था, लेकिन कृष्ण का चित्त इतना सुंदर था कि वे जानबूझकर अपने प्रिय आत्मीय सखाओं से हार जाते थे ताकि उनके मित्रों को खुशी मिले। वे अत्यंत कोमल हृदय के थे, अपने साथियों को जिताकर उनके हृदय में उमंगे भरना चाहते थे। इसी प्रकार एक और कविता को लेते हैं, कविता का अंश के लेते हैं। जैसे कि यहाँ आपके सामने प्रस्तुत है, मैं इसे फुल स्क्रीन पर डालता हूँ ताकि आप भी इसे पढ़ सकें। संलग्न हो विविध कितने सांत्वना कार्य में भी, वे सेवा भी सतत करती वृद्ध रोगी जानों की, दीनों हीनों निकल विधवा आदि को मानती थी, पूजी जाती वज्र अवनी में देवियों सी अतुरी थी। इसी प्रकार देख सकते हैं ये कविता है जिसका अंत पत्तों को भी न तरुवर के वे वृथा तोड़ती थी, जी से वे थी निरंतर रहती भूत संवर्धना में। यह जो कविता है यह 13वें सर्ग से ली गई है, जो कि अयोध्या सिंह उपाध्याय के प्रसिद्ध काव्य रचना प्रिय प्रवास से ली गई है। इसमें कवि ने राधा को जनसेविका के रूप में प्रस्तुत किया है। वज्र के तमाम लोगों की सेवा में ही राधा अपना सुख मानती है। और ये जो हमने कविता पढ़ा है उसका व्याख्या इस प्रकार से हरिऔध जी ने किया है कि राधा की जनसेविका रूप का इसमें हरिऔध जी ने चित्रण किया है और कहा है कि विविध प्रकार के सत्कर्मों में लीन रहने वाली राधा ने वृद्धों और रोगियों की सेवा में अपने को उत्सर्ग कर दिया था, यानी कि उसमें अपने आप को व्यस्त कर लिया था। दीनहीन लोगों, विधवाओं के प्रति उनका आचरण अत्यंत आत्मीयता से भरपूर हुआ करता था। उन्हें हर प्रकार से सुखी और प्रफुल्ल चित्त रखने के लिए भरसक प्रयास करती थी। बड़ों के प्रति उनका आदर और सम्मान सदैव बना रहता था। उनके इन दुर्लभ मानवीय गुणों के चलते हुए वज्रबालाओं में देवी के रूप में पूजी जाती थीं। इस मान तथा सम्मान से भी राधा कभी अपने को विशिष्ट नहीं मानती थी। राधा हमेशा कृष्ण का स्मरण किया करती थी। कवि ने आगे कहा, यह भी कहा है कि राधा झगड़ों से उत्पन्न मानसिक व्यथाओं को सदैव दूर कर देती थी। मन में फैले द्वेष को भी वो धो डालती थी। सबके मन में समरसता बनी रहे इसका प्रयास करती थी। चिंताग्रस्त लोगों के मन में शांति स्थापना हेतु प्रयत्न करती थी। सभी को प्रसन्न वदन देखने के लिए अनेक प्रकार की कोशिशें करती थी। कहा जा सकता है कि लोक सेवा से उन्हें परम संतोष की प्राप्ति होती थी। कवि कहना चाहता है कि जब जीव स्वयं दुखी होता है तो जीव दूसरे जीवों को भी पीड़ा होती है, भली भांति महसूस कर पाता है और उनके कष्टों को दूर करने के लिए आगे बढ़ता है। राधा ने इस कर्म को अपना धर्म माना है। इस प्रकार आप देखेंगे, कविता पढ़ेंगे, बहुत ही आसानी से आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएगी और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रिय प्रवास का उद्देश्य देख लेते हैं कि कवि ने ये जो प्रिय प्रवास कविता लिखा उसमें कवि का उद्देश्य क्या था। आपसे पूछ सकता है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय के काव्य रचना का उद्देश्य बताएं, काव्य रचना की प्रकृति, उनकी भावना पक्ष, कुछ भी पूछ सकता है। तो आइए अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की प्रिय प्रवास के उद्देश्य को जानते हैं। जीवन और समाज के हित साधना से युक्त साहित्य रचना ही वास्तविक उत्कृष्ट साहित्य रचना है। अगर हम साहित्य रचना की बात करें और एक उत्कृष्ट साहित्य रचना की बात करें तो जो समाज के हित को साधने के लिए, जो समाज के हित को साधने के लिए रचना की जाती है, ऐसी साहित्य वास्तव में उत्कृष्ट साहित्य रचना है। महान कथाकार प्रेमचंद का यह कथन अक्षरशः सही है कि साहित्य उसी रचना को कहेंगे जिसमें जीवन की सच्चाई प्रकट की गई हो, अर्थात जो जीवन एवं समाज के लिए एक नई और नई राह दिखाता हो। साहित्य रचना करने का उद्देश्य जीवन और समाज को एक नई राह, सच्ची राह, सही मार्ग दिखाना है। हिंदी साहित्य को रचने वाले महान साहित्यकारों ने भिन्न भिन्न कालों में ऐसे ही महत्वपूर्ण साहित्य की रचना की जिससे समाज को दिशा प्राप्त हुई। ऐसे साहित्यकारों में हरिऔध का भी नाम शामिल है, यानी कि उपाध्याय सिंह हरिऔध जी का नाम शामिल है। कृष्ण भक्ति परंपरा के अनुकूल रचे गए काव्य रचनाओं की श्रृंखला में प्रिय प्रवास को हम रख सकते हैं। इसका जो मुख्य उद्देश्य केवल कृष्ण भक्तों को कृष्ण की गाथा सुनाकर प्रसन्न करना नहीं है, बल्कि इससे हटकर वे महत्वपूर्ण उद्देश्य को स्पष्ट करना चाहते हैं। इस संदर्भ में के पाठ में हमने स्वयं हरिऔध के कथन को ऊपर हमने पढ़ा है। इसमें श्री कृष्ण को वे हरिऔध जी एक महापुरुष की भांति अंकित कर रहे हैं। इसमें स्पष्ट है कि वे कृष्ण को ब्रह्म स्वरूप नहीं, एक व्यक्ति महान पुरुष के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। इससे स्पष्ट है कि वे समय के अनुकूल ही काव्य की रचना करते थे। कृष्ण को उन्होंने एक जननायक एवं सच्चे नेता के रूप में प्रस्तुत किया है। कृष्ण गोकुल से मथुरा जाते हैं, वहाँ उनका कार्य राजनीति को संभालना है, वे वापस कभी नहीं लौटते। इसी बात का संकेत करता है कि व्यक्ति प्रेम से बढ़कर राष्ट्र प्रेम महत्वपूर्ण है। मथुरा में कंस तथा शिशुपाल एवं देश के कई भागों में जरासंध जैसे आतताइयों ने अराजकता एवं आतंक फैला रखा था। जनता इसके अत्याचार से कराह रही थी। कृष्ण ने इन सब का संहार कर उन सबको मुक्ति प्रदान की, सबकी रक्षा की, सबको कष्टों से मुक्ति प्रदान किया। उनके व्यक्तिगत प्रेम से बढ़कर राष्ट्र प्रेम है। श्री कृष्ण के लिए व्यक्तिगत प्रेम से बढ़कर राष्ट्र प्रेम है, इसका संदेश भी देना चाहते हैं कि किसी भी प्रकार का प्रेम हो, किसी भी प्रकार की मोह माया हो, इस सब से बढ़ के राष्ट्र प्रेम है। ऐसी भावना वो जनता और पाठकों के बीच पहुंचाना चाहते थे। स्वजाति की देख अतीत दुर्दशा, विघृणा देख मनुष्य मात्र की, विचार के प्राण समूह कष्ट को, हुए समुचित वीर केसरी। आगे कृष्ण का चिंतन है, यह वास्तव में कवि का ही चिंतन है। विपत्ति में रक्षण सर्वभूत का, सहाय होना असहाय जीव का, उबरना संकट से स्वजाति को मनुष्य का सर्वप्रधान धर्म, राष्ट्र में व्याप्त समस्याओं के प्रति उनकी जो चिंता है वे यहाँ इस पद से मालूम चल रहा है। पचीदे नव राजनीति पचरे में वृद्धि है पा रहे, यात्रा में वज्रभूमि की अहद वे हैं विघ्नकारी बड़े, आते वासर हैं नवीन जितने, लाते नए प्रश्न हैं, होता है उनका दुरापन की व्याघातकारी महा। जो हमने ये ऊपर पंक्तियाँ पढ़ी है वास्तव में तत्कालीन राजनीतिक नेताओं से जोड़कर लिखी गई है। कवि अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन कर रहे भारतीय नेताओं में जोश दिलाने का प्रयत्न कर रहा है। काव्य में वनदाह की घटना का वर्णन कर कवि तत्कालीन उस गलती की ओर लोगों का ध्यान दिलाना चाहते हैं जब लोग क्रोध में व्यक्तिगत द्वेष से राष्ट्र की संपत्ति का नुकसान कर देते थे। ऐसे विनाशकारी तत्वों को ललकारे हुए कृष्ण का यह कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः सबों में यह श्याम ने कहा, स्वजाति उद्धार महाधर्म है, चलो करे पावक में प्रवेश और सेधनु लेवे निज जाति को बचा। इस प्रकार हम देखें तो बिना न त्यागे ममता स्वप्राण की, बिना न जोखे ज्वाला दग्नि में पड़े, न हो सका विश्व महान कार्य है, न सिद्ध होता भव जन्म हेतु है। यहाँ राष्ट्रीय आंदोलन के समय नेता बिन प्राणों का मोह किए, बिना प्राणों के मोह किए संघर्ष में कूद पड़े। अपने भाषणों में वे लोगों के प्राण मोह त्यागने की बात करते थे। राष्ट्र के लिए प्राण त्यागने से अमृत एवं ख्याति मिलेगी, यही संदेश वे दिया करते थे। प्रिय प्रवास में हरिऔध ने कृष्ण के मुख से लोगों के लिए, जनता के लिए बहुत से संदेश कहलवाए हैं। जैसे एक पढ़ लेते हैं, यहाँ बहुत हैं, आप इसे पढ़ सकते हैं। और वैसे जो इम्पोर्टेंट था मैंने आपको ऊपर बता दिया है। ये हरिऔध जी की रचना है जो प्रिय प्रवास में आपको देखने को मिला है, तो आप उसे याद रखेंगे। इसके साथ ही आपको मैंने जो प्रिय प्रवास का जो लेखन का जो उद्देश्य है उसे भी आपके सामने प्रस्तुत किया है। इससे भी संबंधित प्रश्न पूछ सकता है, इसलिए एक से दो बार इस वीडियो को देखें और एग्ज़ाम में आसानी से कम से कम पासिंग मार्क्स लाने तक की गारंटी यह वीडियो आपको दे सकता है। तो वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आता है और ऐसी वीडियो अगर आप आगे पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।